नमस्कार। Krishi Darshan कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। दर्शकों, आज इस कार्यक्रम में चर्चा का विषय है हिमाचल प्रदेश में विदेशी फूलों की पैदावार एवं संभावनाएँ। दरअसल में फूलों की खेती हिमाचल प्रदेश में कुछ समय से लगातार की जा रही है, लेकिन दर्शकों, इस क्षेत्र में विस्तार की बहुत संभावनाएँ हैं। यानी पुष्प उत्पादन एक कैरियर के तौर पर, एक व्यावसायिक दृष्टि से एवं युवाओं को स्वरोजगार का एक उचित माध्यम बन सकता है, लेकिन ज़रूरत है एक उचित मार्गदर्शन की, अच्छी वैरायटी की और व्यावसायिक दृष्टि से उसकी मार्केटिंग की। आज हमारा फोकस इस कार्यक्रम में, इस विषय में इसी पर है कि किस तरह से प्रदेश में खासकर हम फूलों का उत्पादन बढ़ा सकते हैं और वो कौन सी नवीनतम तकनीक हो सकती है जिन्हें इस क्षेत्र में शामिल कर स्वरोजगार के तौर पर युवाओं के लिए एक अच्छे अवसर प्रदान किए जा सकते हैं। और इस महत्वपूर्ण विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस विधा के एक्सपर्ट जो मौजूद हैं उनसे मैं आपका तारुफ करा दूं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जसवीर सिंह वजीर जी। डॉक्टर वजीर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, Krishi Darshan कार्यक्रम में मेरे सभी दर्शकों को नमस्कार।
डॉक्टर वजीर वर्तमान में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हैं पुष्प उत्पादन यूनिट में, जो उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय नौणी हिमाचल प्रदेश में। डॉक्टर वजीर, मेरा पहला सवाल ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है, मैं सिलसिलेवार तरीके से अपने दर्शकों के माध्यम से आपसे जानना चाहूँगा। पहले तो थोड़ा सा व्याख्या के तौर पर यह बताएं कि वर्तमान स्थिति है क्या प्रदेश में पुष्प उत्पादन की?
डॉक्टर साहब, ये जो पुष्प विज्ञान है या फूलों की खेती है, ये लगभग कोई पिछले तीन से चार दशक पुरानी खेती है जो हमने अपने प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में जो है फूलों की खेती व्यावसायिक स्तर पर हमारे किसानों ने शुरू की है। आज की डेट में जो ये खेती है ये काफ़ी इसने अच्छा एक अपना रूप ले लिया है और हमारे पूरे प्रदेश में जो हमारे जितने ज़िले हैं, बारह ज़िले हैं हमारे प्रदेश में, उसमें से जो दस ज़िले हैं हमारे किन्नौर और थोड़ा लाहौल स्पीति जो ठंड की वजह से वहाँ ज़्यादा हम नहीं उत्पादन कर पाते हैं, बाकी सारे के सारे ज़िलों में जो ये खेती है ये काफ़ी जोश जोर शोर से हमारे किसानों द्वारा की जा रही है।
जी।
और इसमें जो आ, आ, मैं दो मुख्य चीज़ें जो है वो बताना चाहूँगा कि एक तो आ, कुछ ऐसे पुष्प हैं जिनको हम जो है आ, खुले खेतों में तैयार कर रहे हैं हमारे किसान भाई, और कुछ जो पिछले कुछ बीस वर्षों में जो है कुछ ग्रीन हाउसेज में जो है या पॉली हाउस बना के जो हमारे किसान जो हैं काफ़ी कुछ नए किस्म के जो पुष्प हैं उनकी खेती कर रहे हैं।
जी, कहने का तात्पर्य ये है डॉक्टर साहब कि आपने कहा कि अब वो विस्तार धीरे धीरे जो है वो विस्तार ले रहा है पुष्प उत्पादन प्रदेश में।
जी जी।
मेरा सवाल ये है डॉक्टर साहब कि ये तो होगी उत्पादन की बात कि धीरे धीरे एक्सपेंशन हो रही है, लेकिन व्यावसायिक दृष्टि से कौन कौन से फूलों का उत्पादन हो रहा है और किस स्तर पर?
हाँ, व्यवसायिक स्तर पे जो है अगर हम पहले हम जो है खुले खेतों में जो हमारे फूल हैं, हम दो शब्दों का प्रयोग करते हैं। एक हम कहते हैं कट फ्लावर। कट फ्लावर से जो मेरा अभिप्राय ये है कि जो भी फूल जो है जिसको हम डंडी के साथ काट कर मार्केट में जब उसको बेचते हैं तो उसको हम कट फ्लावर की श्रेणी में डालते हैं।
जी।
और दूसरी कैटेगरी है लूज़ फ्लावर्स की, जो फूल हम जो है खेतों में तैयार करते हैं और फिर खाली हम उसका फूल का ही तुड़ान करते हैं।
जी।
उदाहरण के तौर पे हमारे पास जो है उसका एक प्रमुख उदाहरण गेंदे का फूल है सर।
जी।
और पहले हम लूज़ फ्लावर्स की बात कर लेते हैं कि लूज़ फ्लावर्स में हमारे पास मुख्य रूप से एक तो गेंदा है जिसकी हमारे प्रदेश भर में व्यावसायिक स्तर पर हमारे किसान खेती कर रहे हैं।
जी।
खास करके सिरमौर ज़िले में जो है ये गेंदे की खेती जो है काफ़ी ज़ोर शोर से हमारे किसानों द्वारा की जा रही है।
कर रहे हैं। जी।
उसके अलावा एक हमारे पास पुष्प है जिसको हम क्रिजेंथीमम कहते हैं या गुलदाउदी उसको हिंदी में बोलते हैं। तो गुलदाउदी की एक स्पेसिफिक वैरायटी है सफ़ेद रंग की, सर्फ के नाम से। तो वो बिल्कुल सफ़ेद होती है तो तभी उसका नाम सर्फ रखा है। तो ये थोड़ी सी बोनी किस्म की स्प्रे टाइप की वैरायटी है, स्प्रे टाइप की वैरायटी है। और इसका भी जो है गेंदे की तरह ही खुले खेतों में हमारे किसान भाई जो है उत्पादन करते हैं और इसको भी जो है वो एक एक फूल तोड़ के जो है किलो के हिसाब से या क्विंटलों के हिसाब से जो है मार्केट में बेचते हैं।
जी।
ये तो कुछ मुख्य रूप से हमारे जो खुले में लगने वाले जो लूज फ्लावर्स हैं।
जी।
फिर हम करेंगे खुले में लगने वाले जो हमारे मुख्य कट फ्लावर्स हैं।
जी।
तो उसमें सबसे पहले जो हमारे पास जो प्रमुख जो फूल था, जब जब हमारी फूलों की खेती जो हिमाचल में शुरू हुई थी तो एक पुष्प है ग्लैडियोलस। ये एक कंदीय पुष्प है, इसका बल्ब या कॉर्म होता है। ये लगभग कोई तीन से साढ़े तीन महीने की क्रॉप है और ये ग्लैडियोलस जो है हमारे मुख्य रूप से मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में और ऊंचे पहाड़ी क्षेत्रों में ऑफ सीजन कट फ्लावर के रूप में जो है किसान इसको खेतों में तैयार करते हैं और काफ़ी तादाद में जो है, लाखों की तादाद में जो है ये ये जो कंदीय पुष्प है इसको तैयार करके इसकी डंडियाँ जो है मंडियों तक पहुंचाई जाती हैं और ये अच्छा एक बेनिफिट देने वाला <clears throat> किसानों को फ़ायदा देने वाला क्रॉप है।
जी।
उसके अलावा एक दूसरा कट फ्लावर आता है क्रिजेंथीमम, जिसको हम गुलदाउदी कहते हैं। गुलदाउदी जो है उसकी कट फ्लावर वाली वैरायटीज़ हैं कुछ। अगर रंगों के हिसाब से हम लें तो जैसे पीला रंग है, सफ़ेद रंग है, आपका पिंक रंग है, कुछ एक वैरायटी है जैसे टाटा सेंचुरी है वो पिंक रंग की है। फिर एक वैरायटी जो है आपके पास येलो स्टार है वो काफ़ी प्रचलन में रहती है। एक वैरायटी जो है वाइट स्टार है, वो दोनों बड़े बड़े फूल वाली गुलदाउदी है। तो जो हम मुख्य रूप से गुलदाउदी हिमाचल में हमारे किसान भाई तैयार कर रहे हैं वो स्टैंडर्ड किस्म की प्रजातियां हैं। स्टैंडर्ड से मेरा मतलब ये है कि बड़े फूल वाली प्रजाति है और एक डंडी में जो है वो एक ही पुष्प जो है एक डोडी जो है वो एंड में रखी जाती है और उसी का एक बड़ा फूल जो है वो तैयार होता है।
जी।
तो स्टैंडर्ड गुलदाउदी की किस्मों का प्रचलन जो है हमारे किसान भाई पूरा सिरमौर ज़िला जो है अगर देखें और सोलन ज़िले के कुछ भाग हमारा जो कंडाघाट का एरिया है या महोग चैल वाला एरिया है, यहाँ इन इलाकों में कुल्लू के कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पे जो हमारे किसान भाई गुलदाउदी का जो है Production काफ़ी हाई लेवल पे कर रहे हैं। तो ये इसके अलावा अब कुछ पिछले चार पाँच साल से कुछ नई दो तीन क्रॉप्स जो हैं वो खुले में लगने को आई हैं, जैसे एक ऑर्नामेंटल केल के नाम से आई है। अब उसको आप कह लीजिए कि जैसे सजावटी गोभी होता है, जैसे हमारी बंद गोभी होती है वैसे ही वो एक कलर्ड जो है रंगदार गोभी कह लीजिए उसको, वो तैयार करते हैं किसान, वो भी खुले खेतों में जून जुलाई में उसको उसकी पनीरी दे के बीज से लगा के आगे सितंबर अक्टूबर में उसका Production निकलता है जी, और उसका एक इंडिविजुअल एक एक जो हेड बनता है उसकी खेती करके किसान उसमें भी पिछले कुछ सालों में जो जिन किसान भाइयों ने इसकी खेती करी है उन्होंने उसमें काफ़ी मुनाफा कमाया है।
जी।
तो ये जो
जी, तो कहने का तात्पर्य ये है डॉक्टर साहब कि आपने कहा कि खुले क्षेत्रों में दोनों तरह से कट फ्लावर्स की बात आपने की और लूज फ्लावर दोनों जो है वो पारंपरिक खेती अभी तक की जा रही है, लेकिन कुछ नई वैरायटीज़ भी उसमें ऐड होती गई है।
जी। जी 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 और लूज फ्लावर्स दोनों। जी।
डॉक्टर साहब मैं एक चीज़ और समझना चाहूँगा, प्रदेश में क्योंकि हमारा विभिन्न भौगोलिक परिस्थितियों वाला प्रदेश है, ऊंचाई वाले क्षेत्र है, मध्य क्षेत्र है, थोड़ा मैदानी क्षेत्र के साथ भी जो पंजाब के साथ लगते क्षेत्र है वहाँ भी है, तो इन भौगोलिक दृष्टि से क्या क्या संभावनाएं हैं प्रदेश में, उच्च स्तर पे भी और, और मीडियम स्तर पे भी जहाँ और लोअर क्षेत्र में भी, और ख़ासकर जो गर्म इलाके हैं और सर्द भरे क्षेत्र हैं उनमें क्या संभावना है?
जी। जी। इसमें जो है आ, हमने अभी लूज फ्ला खुले खेतों में होने वाली फसलों की चर्चा करी है।
जी।
जो मेन जो हमारा जो पुष्प उत्पादन आज की डेट में हमारा किसान कर रहा है वो ज़्यादातर अब पिछले कुछ सालों से पॉली हाउसेज में या ग्रीन हाउसेज बनाए हैं किसानों ने।
जी। जी।
उसके लिए जो हमारी सरकार है, हिमाचल प्रदेश सरकार ने किसानों की काफ़ी जो है खुल के मदद करी है।
जी।
मैं डॉक्टर साहब आपके माध्यम से बताना चाहूँगा कि पूरे देश में हिमाचल एक ऐसा राज्य है जिन जो सबसे ज़्यादा जो है उपदान या सब्सिडी जो है हमारे किसान भाइयों को पॉली हाउसेज बनाने के लिए प्रदान कर रहा है।
जी।
हमारे जो पड़ोसी राज्य हैं, चाहे हरियाणा है, चाहे हमारा जे एंड के है, चाहे उत्तराखंड है, वहाँ पे भी जो है सब्सिडी की लिमिट जो है लगभग फिफ्टी परसेंट है। पर हिमाचल ने जो है वो फिफ्टी परसेंट जो है वो सब्सिडी वो गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की एक स्कीम है, mission for integrated development of horticulture in hills, तो वो स्कीम के माध्यम से पचास परसेंट जो सब्सिडी है वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट से आती है, और बाकी जो उसके ऊपर जो है तीस से पैंतीस परसेंट जो है उपदान जो है हमारी जो सरकार है वो अपने से जो है किसानों के लिए दे रही है।
जी। तो
तो मैं ये कहना चाहूँगा डॉक्टर साहब कि आज की डेट में इस क्षेत्र को, इस सब्जेक्ट को, इस फील्ड को बढ़ावा देने के लिए सरकार जो है बहुत प्रयत्न कर रही है, और हमारे किसान भाई है उन्होंने पिछले कुछ वर्षों में हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के माध्यम से भी और कृषि विभाग के माध्यम से भी बहुत ज़्यादा पॉली हाउसेज का निर्माण करा है और उसमें संरक्षित खेती फूलों की करी है।
जी।
अब जो आपका सवाल था डॉक्टर साहब कि अलग अलग कृषि जलवायु क्षेत्रों के में हम क्या क्या क्रॉप्स लगा सकते हैं, तो ग्रीन हाउसेज में अगर हम बात करें जो हमारे निचले इलाके हैं, बिलासपुर का एरिया है, ऊना का क्षेत्र है, इधर सिरमौर में अगर पांवटा साहिब वाला एरिया देखें, <clears throat> Kangra के कुछ गर्म इलाके, मंडी ज़िले के कुछ गर्म इलाके, तो इनमें जो है हमारे जो एक क्रॉप का है मैं जिक्र करूँगा, जरबरा नाम का फूल है डॉक्टर साहब।
जी।
तो जो जरबरा फूल है वो उसकी खेती जो है बड़ी अच्छे स्तर पर जो है की जा सकती है, क्योंकि हर क्रॉप जो है उसका एक अपना एक क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट होता है और वो उसी क्लाइमेट में अच्छी चलती है।
जी। जी।
तो ये जरबरा एक ऐसा पुष्प है जो गर्म इलाकों में बड़ा अच्छा मतलब खुश होकर चलता है और उसकी पैदावार वहाँ काफ़ी होती है गर्म इलाकों में।
गर्म इलाकों में ये ज़्यादा पाया जाता है। जी।
फिर उसके बाद इसके अलावा साथ साथ में जो गुलाब है, अब इसमें जो गुलाब है वो स्पेशल वैरायटीज़ हैं गुलाब की, कट फ्लावर, उसको कट रोज़ कहते हैं जी।
जी। जी।
जो कट फ्लावर वाली वैरायटीज़ हैं वो वैरायटीज़ जो हैं वो हमारे किसान काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो है ग्रीन हाउसेज में, चाहे वो हमारे गर्म इलाके हैं, चाहे वो हमारे मध्य पर्वतीय क्षेत्र हैं।
जी। जी। जी, डॉक्टर वजीर, मुझे लगता है जो ये गुलाब है ये हर क्षेत्र में पाया जाता है और किसान जो है, जैसे आपने तो कहा कि नई वैरायटीज़ भी इसमें आ गई हैं, नई चीज़ें भी ऐड हो गई हैं जो व्यावसायिक दृष्टि से उन्नत है।
जी। हाँ जी। जी जी। जी।
तो गुलाब जो है वो परंपरागत तौर पे भी उगाया जाता है और नई किस्म भी, और वो उगाई जा सकती है हर तरह की जलवायु में लगभग।
बस मैं इसमें एक ही चीज़ कहना चाहूँगा डॉक्टर साहब कि गुलाब जो है आ, हमारा जो उद्देश्य है कि हमें Production ज़्यादा समय के लिए चाहिए।
जी। जी।
ग्रीन हाउस में अगर गुलाब लगाया है तो हम ज़्यादा इसमें मैं थोड़ा सा इनकरेज नहीं करता हूँ कि भी ठंडे क्षेत्रों में हम गुलाब की खेती को प्रमोट करें।
जी। जी। व्यावसायिक दृष्टि से ठंडे क्षेत्र में जो है वो एडवाइजेबल ज़्यादा नहीं।
हाँ, क्योंकि उसमें गुलाब जो है वो थोड़े समय के लिए फूल देगा और बाकी समय के लिए उसमें फिर ठंड की वजह से फूल नहीं आ पाएगा।
जी। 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 जी।
तो गुलाब जो है हमारे मध्य पर्वतीय क्षेत्र और उससे जो निचले थोड़े गर्म इलाके हैं, इन इलाकों के लिए बड़ी एक प्रबल हमारी और बड़ी कमर्शियल जो है एक कट फ्लावर क्रॉप है और हमारे किसानों ने ये लगा रखा है।
जी। जी। जी।
और इसमें ज़्यादातर जो है लाल रंग का जो गुलाब है, जो लाल वैरायटीज़ हैं, जैसे एक टॉप सीक्रेट वैरायटी है, फिर एक फर्स्ट रेड वैरायटी है, ऐसी और पीले रंग में है, सफ़ेद रंग में है, पिंक रंग में है, तो किसानों ने गुलाब की खेती कर रहे हैं जी।
जी। जी। काफ़ी काफ़ी सारी वैरायटी है। जी।
और एक क्रॉप जो है जिसका अभी हम जिक्र करने वाले हैं, जो हमारे प्रदेश का प्रमुख कट फ्लावर है, वो है कार्नेशन जी।
जी।
कार्नेशन जो है वो हिमाचल की, आप कह लीजिए कि हमारे प्रदेश की शान है। पूरे देश में जो है सबसे ज़्यादा कार्नेशन की Production हिमाचल प्रदेश में हो रही है।
जी।
और हमारे किसान भाई जो है बड़े प्रगतिशील, बड़े मेहनती हमारे पुष्प उत्पादक जो है किसान भाई हैं, उन्होंने किसान कार्नेशन की खेती को इतनी बढ़िया तरीके से व्यापारिक व्यावसायिक स्तर पर तैयार करके आज की डेट में पूरे जो नॉर्थ इंडिया में अगर हम बात करें डॉक्टर साहब, तो हमारी जो मुख्य मंडी है वो गाज़ीपुर है, दिल्ली से आगे नोएडा के पास है, यूपी में आता है ये।
जी।
तो जो नॉर्थ इंडिया की मेन फूल मंडी वो गाज़ीपुर में है जी।
जी।
तो कार्नेशन जो है वो हमारे हर क्षेत्र के किसान जो हैं, चाहे वो गर्म इलाके में हैं, चाहे वो हमारे मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में हैं, चाहे वो हमारे ठंडे क्षेत्रों में हैं, तो कार्नेशन बहुत ज़्यादा तादाद में जो है, लगभग अगर हम ये कहें कि हमारे पास आज की डेट में 130 हेक्टेयर के करीब जो है संरक्षित जो एरिया है, ग्रीन हाउस एरिया है, तो उसमें से लगभग 90 प्रतिशत एरिया में हम कार्नेशन की खेती कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
और ये लगभग साल भर जो है कार्नेशन की क्रॉप जो है हमारे किसानों को फ्लशेज में जो है वो फूल देते रहती है और इसका जो फूल जो है यहाँ से बिक के पैक होके प्रॉपर तरीके से सारा फूल जो है दिल्ली जाता है। और कुछ थोड़ा सा फूल जो है आप कह लीजिए पाँच से दस प्रतिशत जो हमारी प्रोड्यूस है वो लोकल लेवल पे, जैसे शिमला बड़ा शहर है या मंडी शहर है या कुल्लू है, जो जो हमारे जो मेन छोटे छोटे जो हमारी मेन सिटीज़ हैं वहाँ पे, या जो हमारे जो साथ लगते जो क्षेत्र हैं, चंडीगढ़ है या हमारा अम्बाला है या पंजाब के कुछ बड़े शहर हैं, तो वहाँ जाता है जी।
आसपास क्षेत्रों में भी। लेकिन डॉक्टर साहब आपने कहा कि मेन मार्केट जो है इसकी वो दिल्ली में गाजीपुर में है।
जी। जी।
मैं ये समझना चाहूँगा उन लोगों के लिए, हमारे उन दर्शकों के लिए, उन युवाओं के लिए, उन किसानों बागवानों के लिए जो व्यावसायिक दृष्टि से इससे जो है अपने स्वरोजगार के तौर पर इससे अपनी आजीविका कमाना चाहते हैं, मार्केटिंग कैसे की जाए?
जी। जी।
और मार्केटिंग उन लोगों के लिए भी बताएँ आप कि किस तरह से अच्छी पौध पैदावार उगाने के बाद अच्छी पौध का अच्छा उत्पादन के बाद अच्छा अच्छी आय जो है वो ले सके। कैसे कैसे ये मार्केटिंग हो सकती है, क्या प्रक्रिया हो सकती है और विभाग या आपका जो विश्वविद्यालय है वो कैसे लोगों को इस इससे जोड़ सकता है और सहायक कैसे है?
ठीक है। इसमें डॉक्टर साहब जो पहला जो आपका पार्ट है प्रश्न का कि वो मार्केटिंग का है, तो मार्केटिंग का मैं हल्का सा यही बताना चाहता हूँ कि जो अभी मार्केटिंग का जो सिस्टम है, पूरे प्रदेश का किसान चाहे वो चंबा में बैठा है, चाहे वो कांगड़ा में है, चाहे वो कुल्लू में है, या वो सिरमौर है, या सोलन है, या शिमला है, तो वो सारे किसान जो हैं ऑलमोस्ट ज़्यादातर जो उनकी जो प्रोड्यूस है वो पैक होके वो दिल्ली या गाज़ीपुर चले जाती है जी।
दिल्ली जाती जी।
वहाँ पे हर किसान का कंटेक्ट जो है अपने एक पर्टिकुलर जो आड़ती हैं उनके साथ है और वो उनके माध्यम से जो है वो यहाँ से पैक करके वो ज़्यादातर रोड ट्रांसपोर्ट के माध्यम से जो है जहाँ पे ज़्यादा प्रोड्यूस होती है तो लोगों ने वो ट्रक जैसे कर रखे हैं, वो ट्रकों में इकट्ठा सामान डालते हुए फिर एंड में रातों रात जो है वो ट्रैवल करके सुबह हाँ भेज देते हैं जी।
जी। जी। जी। जी। कुछ किसान एकत्रित होकर जो है एक गाड़ी में भेज देते हैं।
और कुछ किसान जो है इंडिविजुअल लेवल पे बसों की छतों पे भी रात को नाइट बसेस में डाल के वो सामान दिल्ली की मंडी तक पहुंचाते हैं और हर जो है किसान है वो वो उस आड़ती के संपर्क में रहता है और वो आड़ती जो है वहाँ पे वो किसान का सामान लेके और रोज़ के रोज़ वहाँ पे मंडी, जैसे हमारे सब्ज़ी मंडी लगती है वैसे फूल मंडी लगती है और भाव रोज़ के रोज़ बदलते हैं उसमें।
जी।
और उसके बाद जो है जो दस परसेंट कमीशन जो है वो आड़ती जो है वो लेता है, वो चार्ज करता है किसान से।
जी।
तो वो जो रोज़ की रोज़ जो किसान की जो डिटेल्स हैं या उसके जो जो भी सेल होती है तो वो साथ साथ में वो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस करके जो है वो किसानों तक वो पैसे उनके पहुंचते जाते हैं।
जी। तो पूरे हिमाचल से जो है मंडी जो है हमारी विपणन के लिए हमें दिल्ली जाना पड़ेगा पुष्पों के विपणन के लिए।
पूरे जी जी। दिल्ली जाना चाहते हैं, पर यहाँ यहाँ एक चीज़ वही मैं कहने वाला था डॉक्टर साहब कि भाई अभी हमारी के सरकार ने पिछले कुछ समय से अनाउंस कर रखा है और अभी भी पिछले कुछ दिनों पहले भी आ, हमें समाचार पत्रों के माध्यम से पता लगा है कि हमारे यहाँ पे हिमाचल में सरकार की तरफ से एक अपनी फूल मंडी जो है वो स्थापित होने जा रही है।
हिमाचल में कोई संभावना? जी। जी, स्थापित होने के प्रयास किए जा रहे हैं जो एक बहुत कारगर और बड़ी बड़ा सहायक होगा हमारे देश।
बिल्कुल जी, और ये बहुत बहुत ही अच्छा ये इनिशिएटिव है। ये हमारा जो Himachal Pradesh state marketing board है उनकी तरफ से ये इनिशिएटिव लिया जा रहा है और मोस्ट प्रोबेबली ये जो सोलन या कहीं परवाणु के आसपास जो है हमारी ये जो सेपरेट जो इंडिपेंडेंट फूल मंडी होगी।
जी।
और एक वैज्ञानिक होने के नाते जो है मुझे बड़ी खुशी हो रही है इस बात की कि भाई हम अपने किसानों के लिए कम से कम अगर अपने प्रदेश में ही एक मंडी रखें तो हमारा थोड़ा शायद किसानों को उसमें और ज़्यादा भला हो सकता है।
जी। अपने प्रदेश में जो है एक विपणन केंद्र जो है स्थापित करने जा रहे हैं। जी। जी डॉक्टर साहब मेरा एक और सवाल है जहन में जो महत्वपूर्ण है वो ये कि कोरोना का दौर रहा पिछले गत एक दो वर्ष दो ढाई वर्षों में और उसमें हुआ क्या कि ज़्यादातर लोगों की नौकरियां चली गई या व्यवसाय जो है वो बाधित हो गए और आज भी ये समस्या बरकरार है ज्यों की त्यों है।
जी।
अभी भी अच्छी तरह से जो है वो रोज़ रोज़ रोज़गार के साधन या अच्छे जो रोज़गार है वो उपलब्ध नहीं हो पा रहे। लोग उस तरह से क्या हुआ कि अपने गांव की तरफ आने लगे तो गांव में वही परंपरागत खेती करने लगे। लेकिन इस आज के इस कार्यक्रम के बाद जो लोग ये कार्यक्रम देख रहे हैं उन युवाओं के लिए जो स्वरोजगार के तौर पर इसे अपनाना चाहें उनके लिए आपकी तरफ से क्या क्या हिदायतें हैं और वो कैसे शुरू करें, उनको मोटिवेशन के तौर पर आप क्या कहेंगे, वो इसे अपने रोज़गार स्वरोजगार के तौर पर कैसे अपनी दिनचर्या में शामिल करें ताकि इसमें ही अपना कैरियर अपनाएं और फिर विभाग के तौर से और बतौर एक्सपर्ट उनको आपका परामर्श क्या रहेगा?
डॉक्टर साहब, अभी जो वर्तमान में जो ये जो आपका सवाल बड़ा वाजिब है कि आज की डेट में स्वरोज़गार जो है हमारे लिए एक प्रमुख जो है हमारा उद्देश्य है और हमें अपने जो बेरोज़गार युवा हैं उनको हमें उनका मार्गदर्शन करके कहीं स्पेशलाइज्ड फील्ड्स में या इस तरह के जो टेक्निकल फील्ड्स हैं अगर उसमें हम उनको प्रेरित करते हैं तो एक हमारा एक बड़ा अच्छा प्रयास होगा। तो मैं इसमें बताना चाहूँगा कि हमारी यूनिवर्सिटी की तरफ से जो हमारे यहाँ पे हिमाचल प्रदेश प्रदेश कौशल विकास निगम है, इनके साथ हमारे विश्वविद्यालय का एक एमओयू साइन हुआ है और अभी हमने एक पूरा कैलेंडर बना के एक ट्रेनिंग्स का पूरा एक कौशल विकास की ही ट्रेनिंग्स, अब जैसे हमारा हॉर्टिकल्चर सब्जेक्ट है तो हॉर्टिकल्चर में भी अलग अलग फल उत्पादन अलग है जी, नर्सरी उत्पादन अलग है, सब्जी उत्पादन अलग है, पुष्प उत्पादन अलग है।
ऐसे और भी जो हमारा पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट है या फूड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट है, तो हर डिपार्टमेंट से हमने कुछ ट्रेनिंग्स बनाई हैं ये इसी पर्पज़ के लिए कि हमने युवाओं को जो है वो कौशल प्रदान करना है। और यूनिवर्सिटी ने पूरे साल का एक कैलेंडर तैयार कर दिया है और अभी आने वाले इसी वर्ष में जो है वो ट्रेनिंग्स जो है या अगले वर्ष में भी जो है वो ट्रेनिंग्स जो है वो लगातार तौर पे जो है हमारे जो विश्वविद्यालय का जो मेन हेडक्वार्टर नौनी में है वहाँ भी, और जो हमारे जो यूनिवर्सिटी के जो बाकी आउट स्टेशन हैं जी, हमारे पास शिमला में स्टेशन है, हमारे पास कांगड़ा के जसूर में स्टेशन है, कुल्लू में हमारे पास स्टेशन है जी, अपने हमीरपुर में हमारे पास स्टेशन है, वैसे ही हमारे कंडा घाट में सेंटर है, उधर धौला कुआं में हमारे पास सेंटर है। तो हर जगह पे जो है हम ये ट्रेनिंग्स जो हैं जी शुरू करने जा रहे हैं।
जी।
और ये जो कौशल विकास निगम के जो अधिकारीगण हैं उनके साथ हमारा लगातार संपर्क जो है बना हुआ है। जो जो हमारे जो ट्रेनीज हैं या जो बेरोज़गार युवा होंगे उनकी जो सिलेक्शन जो है वो हमारे कौशल विकास निगम के अधिकारियों द्वारा की जाएगी। और अगर वो कुछ बेरोज़गार युवा जो है इस कार्यक्रम के माध्यम से ये जानना चाहें तो वो हमारी यूनिवर्सिटी से भी संपर्क, जो हमारा विस्तार शिक्षा निदेशालय है, हमारा डीन कॉलेज ऑफ हॉर्टिकल्चर जो हैं वो इस पूरे प्रोग्राम को जो है कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, तो वो आप वो हमारे से भी संपर्क साध सकते हैं और हम उनको जो है एनरोल करने में हेल्प कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
ये फील्ड बड़ा अच्छा है, रेम्यूनरेटिव फील्ड है। अगर हमारे आ, किसान भाइयों बच्चों के पास अगर थोड़ी ज़मीन खेती बाड़ी कृषि योग्य भूमि है तो वो उसका अच्छा सदुपयोग कर सकते हैं, क्योंकि जो किसान द्वारा दी जा रही सरकार द्वारा दी जा रही सुविधाएं हैं वो आज के डेट में बहुत अच्छी हैं।
जी।
दोनों विभाग, कृषि विभाग भी और उद्यान विभाग भी, इनके पास जो है डिफरेंट स्कीम्स के माध्यम से बहुत इंसेंटिव्स हैं हमारे किसान भाइयों के लिए।
जी। जी।
और जो बच्चे जो हैं आज के डेट में पढ़े लिखे बच्चे जो हैं, अगर वो खेती की तरफ को प्रेरित होना चाहते हों तो ये पुष्प उत्पादन जो है, इसमें ये कट फ्लावर Production एक है कि आपने ग्रीन हाउसेज बनाए और उसमें खेती शुरू कर दी, आप खुले खेतों में भी खेती कर सकते हैं।
जी। जी।
इसके अलावा और भी आगे फील्ड्स हैं, जैसे नर्सरी उत्पादन है, आप फलोत्पादन, फलों का नर्सरी बना सकते हैं, आप फूलों की नर्सरियाँ भी बना सकते हैं।
जी। जी।
तो इन सब चीज़ों से जो है हमारे जो बच्चे हैं वो कल को अपने लिए भी एक, एक रोज़गार रोज़गार का रोज़गार का साधन बना सकते हैं, बल्कि वो आगे भी कुछ जो है कई और बच्चों को भी जो है रोज़गार जो है वो उपलब्ध करवा सकते हैं।
जी। कई लोगों को रोजगार ना केवल खुद स्वावलंबी हो सकते हैं अपितु कुछ और लोगों को भी रोजगार दे सकते हैं।
जी बिल्कुल जी, बिल्कुल जी,
और साथ ही साथ आपने ये भी कहा उन युवाओं के लिए जो इस क्षेत्र में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं उनको कोई प्रशिक्षण संबंधी जानकारी, सरकार से अनुदान संबंधी जानकारी या विभागीय स्तर पर और बतौर एक्सपर्ट जो है कोई सलाह परामर्श की आवश्यकता है तो जैसे आपने कहा जो आपका उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय नौणी है वहाँ से संपर्क साध सकते हैं, और आपने कहा जो एक्सटेंशन सेंटर है आपका वहाँ से संपर्क साध सकते हैं।
जी जो हमारे डायरेक्टर विस्तार शिक्षा निदेशालय हैं, निदेशक हमारे, वो नौनी में हेडक्वार्टर उनका वहीं बैठते हैं।
जी। जी।
बाकी एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि हमारे पूरे जो आउट स्टेशन हैं यूनिवर्सिटी के, हर जगह पे हम जो है एक वोकेशनल कोर्स जो है हॉर्टिकल्चर मैनेजमेंट पे एक साल का प्रशिक्षण कोर्स जो है हम इसी ऑलरेडी पिछले कई वर्षों से करवाते आए हैं।
एक वर्ष का प्रशिक्षण, जी।
और वो जो आसपास के इलाकों के जो बच्चे हैं वो प्रशिक्षण लेने के लिए बड़े रेगुलर तरीके से हमारे पास आ रहे हैं।
जी।
अभी भी जैसे मैं मशोबरा की एग्जांपल देता हूँ तो हमारे पास दो बैचेस अभी भी चले हैं जी।
जी।
तो जो बच्चे जो हैं वाकई अगर टेक्निकली कुछ सीखना चाहें, देखिए डॉक्टर साहब ये चीज़ बड़ी ज़रूरी है कि कोई भी काम शुरू करने से पहले आपको उसमें सबसे पहले उसका प्रशिक्षण लेना ज़रूरी है।
जी। जी। जी डॉक्टर साहब ये तो होगी बात ये उनके लिए जो प्रशिक्षण के साथ साथ उन लोगों के लिए जो पुष्प उत्पादन में कैरियर बनाना चाहते हैं उनके लिए इनके इन चीज़ों के साथ साथ और क्या हिदायत देंगे आप? पुष्प उत्पादन की नई क्षेत्र कौन से हो सकते हैं या नई पैदावार कौन सी हो सकती है, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताएं। कोई डेमोन्स्ट्रेशन के माध्यम से, कोई पिक्स के माध्यम से दिखा सकते हैं तो वो भी महत्वपूर्ण होगा।
डॉक्टर साहब ये बड़ा महत्वपूर्ण आपका जो है प्रश्न है, क्योंकि अभी पिछले कुछ सालों से हम जो खेती कर रहे हैं वो हमारे पास यही है कि तीन चार फसलें हम जो है वो ग्रीन हाउसेज में लगा रहे हैं और दो तीन फसलें जो हमारे किसान भाई जो हैं वो खुले खेतों में लगाते हैं।
जी। जी। जी, तो नए में कौन सी फसल ऐसी हो सकती है?
तो नए में डॉक्टर साहब एक ये जो है एक एक क्रॉप है,
जी, क्या नाम है इस क्रॉप का?
इसको वैसे यूस्टोमा और या लिजियंथस भी बोलते हैं।
जी।
ये एक कट फ्लावर पौधा है।
जी।
ये पौधा जो है अभी अगर आप देखें तो ये भी विदेशी फूल है।
जी।
अ, अभी इसमें हमने इस क्रॉप में हमने क्या करा कि पिछले अ, 2010 में मैं नाबार्ड के माध्यम से हमने एक प्रोजेक्ट ले आया था और उस प्रोजेक्ट में हमने ये इसकी जो है खेती जो है उसकी सारी टेक्निक्स स्टैंडर्डाइज करने के लिए उन्होंने हमारे को कुछ फंड्स दिए थे।
जी। जी।
तो कंडाघाट में हमने कृषि विज्ञान केंद्र में इस पे हमने काफ़ी शोध कार्य करा। और
शोध कार्य किया है और ये ये भी बताएं कि इसका जो व्यावसायिक दृष्टि से ना क्या लाभ है, काफ़ी अच्छा बिकता है?
जी। आ, ये मैं बता दूं राज साहब कि मैं हमने फिर जब ये लगाई थी कंडाघाट में तो महोग जो चायल में जो मेन एरिया है महोग बाग, जहाँ पे इसका पुष्प उत्पादन काफ़ी बड़े स्तर पे हमारे किसान भाई कर रहे हैं, तो वो कुछ वहाँ के उद्यमी लड़के जो है यंग लड़के वो हमारे पास आए।
जी।
तो फिर हमारे पास उसके बाद डिस्कशन के बाद उन्होंने इसका बीज जो है वो फिर हमने हेल्प करी उनकी मंगवाने में।
जी।
कंपनीज हैं एक्चुअली ये सीड से चलती क्रॉप है जी।
जी।
इसको रेनुनक्लस कहते हैं जी, रेनुनक्लस।
जी।
और ये भी बीज से चलने वाली या कंदी है इसके छोटे, ये भी कट फ्लावर है।
जी। ये भी एक कट कट फ्लावर है। जी।
तो ये भी बड़ा ज़बरदस्त एक फूल है जिसकी संभावना हमारी बड़ी संभावनाएं हैं हमारे प्रदेश में।
जी, और देखने में भी सुंदर है और व्यावसायिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। जी। जी, इसके अलावा
उसके अलावा एक ये क्रॉप है,
जी। ये भी व्यावसायिक दृष्टि से जी।
ये ऑर्किड है, एक ऑर्किड एक प्रमुख ग्रुप है पूरा एक ऑर्नामेंटल प्लांट्स का। तो उसमें एक सिम्बीडियम नाम का ऑर्किड है जी ये।
जी। जी।
तो ये सिम्बीडियम ऑर्किड, ये जो मैंने रेनुक्लस आपको बताया,
जी। जी, जी, नाम बताएं।
इसका नाम है जी हाइडेंजिया।
जी।
ये वाला इस ना ये वाला
जी। जी जी।
ये हाइड्रेंजिया नाम का पुष्प है जी, और ये वैसे तो ये सजावटी पौधा है, ये ऑर्नामेंटल बुश है, झाड़ी है, हमारे यहाँ बरसातों में पहाड़ में काफ़ी खिलता है, पर इसकी जो कुछ ऐसी वैरायटीज़ हैं जो ग्रीन हाउसेज में कट फ्लावर के तौर पे लगाई जा सकती हैं।
जी। जी। जी।
अब डॉक्टर साहब मैं थोड़ा सा इनके बारे में हल्का सा संक्षेप में थोड़ा बताना चाहूँगा।
जी। डॉक्टर साहब वो विस्तार से किसी और कार्यक्रम में जानेंगे, लेकिन मेरा प्रश्न ये है कि इन नए जो तकनीक है इनको अपने व्यावसायिक तौर पर अपनी दिनचर्या में या अपना जो अब नई कल्टीवेशन हो रही है उसमें शामिल करना कितना लाभप्रद है?
ये सब नई क्रॉप्स हैं, हाईली प्रॉफिटेबल हैं। अभी मैं इस
जी। हाईली प्रॉफिटेबल है डॉक्टर साहब, और इसका उत्पादन जो है वो व्यावसायिक तौर पर किया जाना चाहिए।
बिल्कुल जी।
आप जो स्टूडियो में आए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, और किसी और कार्यक्रम में और विस्तार से जानने का प्रयास करूंगा।
हाँ, ये नई फसलों पे कभी जब समय मिला तो ज़रूर चर्चा करेंगे जी।
और आपका आपका स्टूडियो में आने के लिए, महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद जी।
दर्शकों, इस आशा और विश्वास के साथ कि जो भी जानकारी हमने आपको दी इससे आप जरूर लाभान्वित हुए होंगे। साथ ही साथ व्यावसायिक दृष्टि से पुष्प उत्पादन में कोई भी टेक्निकल हेल्प की आपको आवश्यकता हो तो आप उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय से सीधे संपर्क साध सकते हैं। अगले अंक में एक नए विषय के साथ आपसे फिर हाजिर होंगे। तब तक आप ख्याल रखिए और अपनी सेहत का भी ख्याल रखिए, अपनी कृषि का, बागवानी का भी ध्यान रखिए। नमस्कार।